समकालीन विश्व में सुरक्षा, security in contemporary world, शीर्षक में दो शब्द महत्वपूर्ण हैं, समकालीन और सुरक्षा। समकालीन का अर्थ किसे माने? टू कट इट शॉर्ट, संक्षिप्त में समकालीन अर्थात गत 50-60 वर्षों का, हमारे अपने काल का। तो इस विषय में हम जो भी पढ़ने जा रहे हैं वह गत 50-60 वर्षों का किसी विषय से संबंधित इतिहास है, उसके पूर्व का नहीं। तो हमारा पूरा फोकस पिछले 50-60 वर्षों की राजनीति पर रहेगा, उसके इतिहास पर रहेगा, उसकी आर्थिक व्यवस्था पर रहेगा और जो कुछ तकनीकी डेवलपमेंट हुए हैं, विकास हुआ है, उस पर रहेगा। समकालीन को समझने के बाद दूसरा शब्द है सुरक्षा। सुरक्षा के क्या मायने हैं? सुरक्षा क्या है? सुरक्षा हर व्यक्ति को चाहिए। उसके अतिरिक्त निवास की सुरक्षा, देश की सीमाओं की सुरक्षा आदि आदि। तो क्या हमारा विषय हमारे व्यक्तिगत सुरक्षा से जुड़ा हुआ है, हमारे निवास से जुड़ा हुआ है, हमारी सीमाओं से जुड़ा है, या इसके अलावा सुरक्षा का अर्थ कुछ और भी है? हम इस अध्याय में ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि हमारे लिए सुरक्षा के मायने सीमाओं की सुरक्षा से हटकर कुछ और भी है। साथ ही हम ये भी जानेंगे इस अध्याय में कि व्यक्तिगत सुरक्षा इस अध्याय का मुद्दा नहीं है। मैं घर के बाहर निकलता हूँ, बाजार जाता हूँ, स्कूटर से जा रहा हूँ, स्पीड ब्रेकर आता है या किसी कोई मारने की कोशिश करता है, तो क्या इससे सुरक्षा, किसी की पिटाई से बचने की सुरक्षा, एक्सीडेंट से बचने की सुरक्षा, क्या यह मुद्दा है इस विषय का? कतई नहीं। हमारा मुद्दा इससे काफ़ी आगे है और सीमाओं की सुरक्षा से भी हटकर कुछ अन्य बिंदुओं पर हम सुरक्षा की बात करेंगे।
सामान्यतया द्वितीय विश्व युद्ध के बाद के विश्व को समकालीन विश्व कहते हैं, अर्थात वही गत 60-70 वर्षों का इतिहास। समकालीन विश्व राजनीति में सुरक्षा जो शब्द है, इसका बहुत महत्व बढ़ा है, क्योंकि जैसा मैंने कहा सुरक्षा के मायने बदले हैं। और मायने बदले से मेरा तात्पर्य ये नहीं है कि सुरक्षा शब्द का अर्थ बदला है, बल्कि मेरा अर्थ यह है कि सुरक्षा को हमको और ज़्यादा वाइडर पर्सपेक्टिव में समझना है। विश्व स्तर पर अधिकांश देशों को अपने अपने देश की सुरक्षा की चिंता रहती है, देश की सीमाओं की रक्षा की चिंता रहती है, और इसके लिए वे लोग हथियार का निर्माण करते हैं, हथियार खरीदते हैं, आधुनिक से आधुनिक तकनीक डेवलप करके आधुनिक से आधुनिक हथियार किसी भी कीमत पर लेने के लिए तैयार रहते हैं, क्योंकि सीमाओं पे बहुत बड़ा खतरा है। पर क्या ये खतरा केवल सीमाओं पर ही है या कुछ अन्य तरीके के भी खतरे हैं? और इन खतरों से, ये कौन से खतरे हैं और इन खतरों से कैसे सुरक्षा पाई जाए? क्या हथियारों की खरीद से हम सुरक्षित हैं? वर्तमान विश्व में ऐसा नहीं है। हथियार हमें सुरक्षा नहीं दे सकता आज के परिप्रेक्ष्य में, ये आपको समझना है, ये आपको याद रखना है। दूसरी बात, जो राष्ट्र निर्माण करते हैं हथियारों का, हथियार खरीदते हैं बड़े-बड़े स्तर पर, और भारत की बात करें तो भारत दुनिया के हथियार खरीदने वाले देशों में सबसे टॉप श्रेणी में आता है। विश्व के चार पांच जो देश हैं जो सबसे ज़्यादा हथियार खरीदते हैं उनमें भारत एक है। मैं हथियार के खरीदी के औचित्य पर नहीं जा रहा हूं भारत के द्वारा, या उसे अनुचित भी नहीं कह रहा हूं, लेकिन तथ्य बता रहा हूं कि भारत हथियार खरीदने में अग्रणी देशों में है। जो देश हथियार खरीदते हैं, अपनी रक्षा के लिए हथियार बनाते हैं, वही देश वही देश स्वयं ही हथियारों को समाप्त करने की बात भी करते हैं। यही विरोधाभास है। एक ओर हथियार बनाना, हथियार निर्माण करना, हथियारों की दौड़ में शामिल होना, और दूसरी ओर फिर कहना कि इन सब हथियारों को समाप्त किया जाए। हथियारों को समाप्त करने की जो आवाज़ बढ़ रही है वह दिनों दिन गत सत्तर वर्षों में बढ़ रही है। और इस इसके लिए एक शब्द है निःशस्त्रीकरण।
निःशस्त्रीकरण अर्थात हथियारों को समाप्त करना। हथियार बनाने की होड़ है, हथियार निर्माण खरीद की होड़ है, लेकिन निःशस्त्रीकरण हथियारों को समाप्त करने की होड़ दुर्भाग्य से नहीं है। बात हो रही है, बातें हो रही हैं, लेकिन जब धरातल पर आए तो इस पर बहुत कम काम हो रहा है। तो एक हथियार निर्माण बनाम निःशस्त्रीकरण, इस विरोधाभास को समझना होगा। वास्तव में निःशस्त्रीकरण की अपेक्षा इस पर राजनीति ज़्यादा हो गई है और इसीलिए निःशस्त्रीकरण की दौड़ जैसा शब्द हम नहीं चुनते। हथियारों की दौड़ एक बड़ा प्रचलित शब्द हो गया है, फ्रेज हो गया, लेकिन निःशस्त्रीकरण की दौड़ कभी आपने नहीं सुना। अमेरिका, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस और चीन, साथ ही ये जैसे परमाणु संपन्न देश किसी भी स्थिति में अपना वर्चस्व, अपना प्रभुत्व बनाए रखना चाहते हैं और इसके लिए उनके पास पर्याप्त हथियार हैं, उनके पास पर्याप्त सैनिक हैं। तो सैन्य प्रभुत्व और हथियारों का प्रभुत्व बनाए रखने की दौड़ इन पांच छह देशों में है और इन देशों में सुरक्षा के लिए जितनी दौड़ नहीं है, आत्म सुरक्षा के लिए, उससे ज़्यादा दौड़ इन देशों में एक तरीके से अपना वर्चस्व बनाने के लिए है। विश्व में अपनी वर्चस्वता, जिसका अध्ययन हमने समकालीन विश्व में अमेरिकी वर्चस्व नाम के अध्याय में हमने ग्यारहवीं में और बारहवीं में पढ़ा है। शीतकाल, शीत युद्ध के दौरान हमने पढ़ा कि किस प्रकार हथियारों की होड़ प्रारंभ हुई थी। उसी संदर्भ में यहाँ ये कहना आपको ज़रूरी है, समझाना, समझना ज़रूरी है कि हथियारों की दौड़ आत्मरक्षा के लिए कम, अपना वर्चस्व और प्रभुत्व विश्व राजनीति में बनाने के लिए ज़्यादा है। और इसीलिए मैंने शब्द यूज़ किया कि निःशस्त्रीकरण के मामले में राजनीति ज़्यादा आ गई है। निःशस्त्रीकरण की बात बहुत हो रही है, बहुत से सेमिनार, कॉन्फ्रेंस, मीटिंग, अंतर्राष्ट्रीय मंचों पर बातचीत, संयुक्त राष्ट्र संघ में, जी ट्वेंटी में, ब्रिक्स में, यूरोपियन संघ में, ऐसी जितनी भी हम संस्थाएं लें, इनके पीछे मूल उद्देश्य है विश्व शांति, पर इसमें जो शामिल देश हैं वे स्वयं हथियारों की होड़ में हैं। ये देश एक ओर जहाँ मंच पर निःशस्त्रीकरण की बात करते हैं, वहीं हथियारों की दौड़ में पीछे नहीं रहते और कारण वर्चस्व, विश्व में वर्चस्व की दौड़, उन राजनीति हावी हो जाती है। निःशस्त्रीकरण की दिशा में कोई भी प्रयास किया हो गया अभी तक या किया जाए, दुर्भाग्य से वो सार्थक नहीं हो रहा है। वैश्विक सुरक्षा, अब ये एक नया शब्द आया। अभी तक हम सुरक्षा के बारे में बात कर रहे थे, अब शब्द आता है वैश्विक सुरक्षा। वैश्विक सुरक्षा क्या है, इसके क्या आयाम हैं, ये हमको इस अध्याय में समझना है। एक ओर जहाँ सीमाओं की सुरक्षा की बात हो रही है, एक ओर जहाँ विश्व में वर्चस्व की दौड़ के लिए हथियारों की बात हो रही है, सीमाओं की सुरक्षा के लिए हथियार, वर्चस्व के लिए हथियार, अब यहाँ पर एक तीसरा डायमेंशन, तीसरा आयाम आप देख रहे हैं और वह है हथियारों की जरूरत किस लिए? वैश्विक सुरक्षा के लिए। अब ये वैश्विक सुरक्षा क्या है? आतंकवाद, मानवाधिकारों का हनन, वैश्विक निर्धनता, शरणार्थी समस्या, कोरोना जैसी महामारियाँ और पर्यावरण के नुकसान, अर्थात पर्यावरण के मुद्दे। ये विषय हैं जिनका संबंध वैश्विक सुरक्षा से है। ये मुद्दे हैं जो किसी एक देश को प्रभावित नहीं करते। ये वे मुद्दे हैं जिनका सीमाओं से की सीमाओं की लड़ाई से संबंध नहीं है। ये वे मुद्दे हैं जिनका आंतरिक सुरक्षा से संबंध नहीं है। ये वे मुद्दे हैं जिनका संबंध पूरे विश्व से है। पूरा ग्लोब आप देखेंगे, पूरा विश्व इन समस्याओं से ग्रसित है। पहली बात। और दूसरी बात जो हम इस अध्याय में समझेंगे वो ये है कि पूरा विश्व जहाँ इन समस्याओं से ग्रसित है, वहीं विश्व का कोई एक हिस्सा इन समस्याओं का निराकरण अकेले नहीं कर सकता, अपने को इन चीज़ों से अकेले सुरक्षित नहीं रख सकता, कितना भी वो प्रयास करे, क्योंकि इनका संबंध वैश्विक है, पूरे विश्व से है। मैं अपने देश का पर्यावरण स्वयं में सुनिश्चित नहीं कर सकता कि वह अच्छा हो। आबो हवा तो चारों तरफ से आती है, उसी प्रकार आतंकवाद, इससे मैं स्वयं अपने को सुरक्षित नहीं मान सकता, कितने भी मैं हथियार इकट्ठे कर लूं। 9/11 का अमेरिका का उदाहरण, विश्व का सब, विश्व की सबसे बड़ी महाशक्ति, आधुनिकतम हथियारों से लैस देश, जिसके रडार, जिसके कैमरे, जिसके, आ, आ, जिसकी सारी सुविधाएं सुनिश्चित करती थीं कि एक पत्ता भी बिना अमेरिकी कैमरे से गुजरे नहीं हिल सकता। वहां दो दो वायुयानों ने विश्व के सबसे बड़े टावर पर हमला कर दिया आतंकियों के द्वारा। कहने का तात्पर्य ये कि ये जो मुद्दे जो मैंने बताए, ये मुद्दे वैश्विक मुद्दे हैं और हम वैश्विक मुद्दों पर सुरक्षा की बात करेंगे इस अध्याय में। वैश्विक सुरक्षा बनाम क्षेत्रीय सुरक्षा बनाम राष्ट्रीय सुरक्षा, आपको इसको समझना होगा। विश्व स्वयं में वैसे ही बहुत छोटा हो चला है, भौगोलिक दृष्टि से नहीं पर संचार माध्यमों के जरिए कुछ ही क्षण में एक जगह से दूसरी जगह बातें पहुंचाई जा सकती हैं, जाया जा सकता है, पहुंचा जा सकता है, आदि आदि। उस दृष्टि से दुनिया अब एक ग्लोबल विलेज हो गई है। और इस प्रकार हम वैश्विक सुरक्षा के खतरे के जो नए आयाम आए हैं, इनका अध्ययन इस अध्याय में करेंगे। तो इस अध्याय में सुरक्षा क्या है, सुरक्षा की पारंपरिक धारणा क्या थी, सुरक्षा की अपारंपरिक धारणा क्या है, पारंपरिक और अपारंपरिक, ट्रेडिशनल और नॉन ट्रेडिशनल, सहयोग मूलक सुरक्षा के क्या मायने हैं। जब वैश्विक सुरक्षा की जरूरत है तो सहयोग की जरूरत है। ये सुरक्षा में हथियार काम नहीं आएंगे, सहयोग काम आएगा। दूसरे शब्दों में आज की सुरक्षा में सहयोग मूल पर है, हथियार नहीं। और हथियार हों और सुरक्षित हों इसकी भी कोई गारंटी नहीं। कई ऐसे देश जो हथियारों से लैस रहे, द्वितीय विश्व युद्ध में उनका क्या हश्र हुआ, चाहे वो जर्मनी हो, चाहे इटाली हो, चाहे जापान हो, ये हमने जाना है। तो हथियार तो वैसे भी आपकी सुरक्षा की गारंटी नहीं है। हथियार तो मात्र एक, एक पड़ाव है या एक बाधा है।
अब ज़रूरत है सहयोग मूलक सुरक्षा की। सहयोग जिसके मूल में सहयोग हो, ऐसी सुरक्षा। अर्थात जिन मुद्दों का मैंने ज़िक्र किया, उन मुद्दों को तभी निपटाया जा सकता है, सार्थक तरीके से उनका हल निकाला जा सकता है जब सहयोग हो। तो सहयोग मूलक समस्या कैसे स्थापित की जा सकती है, इसे भी हम समझेंगे। रही भारत की बात तो भारत के संदर्भ में हम जानेंगे कि भारत की सुरक्षा संबंधी रणनीतियाँ क्या हैं। चाहे वह परंपरागत सुरक्षा के संबंध में हो, चाहे गैर परंपरागत सुरक्षा के संबंध में हो। आतंकवाद के संबंध में भारत की क्या रणनीति है? पर्यावरण के संबंध में भारत जैसा विशाल देश, जनसंख्या की दृष्टि से भी जो बहुत विशाल हो, वहाँ पे पर्यावरण को लेकर क्या नीतियाँ बनाई गई हैं? तो भारत की सुरक्षा संबंधी नीतियाँ क्या रही हैं, इसका भी अध्ययन करेंगे। और भी कुछ अन्य बातों का इस अध्याय में अध्ययन करते हुए हम अंत में ये जानेंगे कि समकालीन सुरक्षा के मायने क्या हैं और उस समकालीन सुरक्षा में वैश्विक सुरक्षा के मद्देनज़र क्या प्रयास किए जा रहे हैं और क्या प्रयास सफल या असफल हो रहे हैं और उनके कारणों पर जानेंगे। तो अब हम बढ़ते हैं इस पृष्ठभूमि को समझने के बाद अध्याय की सुरक्षा क्या है, ये हमारा विषय है। सुरक्षा अर्थात SECURITY, साधारण शब्दों में सुरक्षा अधिकारी, SECURITY ऑफिसर। तो सुरक्षा का मतलब है SECURITY, और SECURITY फ्रॉम लॉस, सुरक्षा हानि से बचाव करने की क्रिया, किसी तरह की हानि से बचने की क्रिया, किसी तरह की हानि से बचने की व्यवस्था, इसे सुरक्षा कहते हैं। सुरक्षा की हानि से बचाव, सुरक्षा से हानि से बचाव की क्रिया या व्यवस्था। बहुत संक्षिप्त में बहुत अच्छी परिभाषा है सुरक्षा की। ऐसी कोई भी चीज जो हमें हानि से बचाए, उसके लिए जो प्रावधान किया जाता है, उसके लिए जो व्यवस्था की जाती है, उसके लिए जो क्रिया की जाती है, उसे सुरक्षा कहते हैं। घर की सुरक्षा, हम ताला लगाते हैं, वो व्यवस्था है।
स्वयं की एक्सीडेंट से सुरक्षा तो हम संभल के चलाते हैं तो वह व्यवस्था है, वह क्रिया है, हम संभाल के चलाते हैं। सुरक्षा की दृष्टि से हम बाएँ हाथ में चलाते हैं, गाड़ी जो चलाते हैं लेफ़्ट हैंड ड्राइव करते हैं, आदि आदि। तो सुरक्षा से बचाव की क्रिया या व्यवस्था ही सुरक्षा कहलाती है। ये व्यक्ति, स्थान, वस्तु, निर्माण, निवास, देश, संगठन, किसी भी संदर्भ में इसका प्रयोग हो सकता है, क्योंकि इन सब चीज़ों को नुकसान पहुंचाया जा सकता है, चाहे वो व्यक्ति हो, स्थान हो, वस्तु हो, निर्माण हो, निवास हो, देश हो, संगठन हो, इनके सब नुकसान इन्हें हो सकता है। या ऐसी किसी भी चीज़ के संदर्भ में जिन्हें नुकसान होने की गुंजाइश है, जिन्हें नुकसान पहुंचाया जा सकता है, उनकी सुरक्षा का प्रावधान, सुरक्षा की व्यवस्था, सुरक्षा से हानि से बचाव ही सुरक्षा कहलाती है। हानि से बचाव ये बहुत महत्वपूर्ण है सुरक्षा को समझने के लिए। दूसरे अर्थों में हम कह सकते हैं कि सुरक्षा का बुनियादी अर्थ है, बुनियादी अर्थ खतरे से आज़ादी, freedom from danger, danger to anything and danger from anyone और फ्रॉम एनीथिंग। फ्रीडम, उससे मुक्ति, किसी भी तरह के खतरे से मुक्ति जो है वह कहलाती है सुरक्षा मूलभूत अर्थ में। आदमी का जो अस्तित्व है और किसी देश का अस्तित्व जो है वो खतरों से भरा है। हम घर से बाहर निकले नहीं कि खतरे शुरू, चाहे वो एक्सीडेंट से खतरा हो, चाहे किसी की पिटाई से खतरा हो, चाहे चोरी का खतरा हो, मारपीट का खतरा हो, पैसे के नुकसान का खतरा हो, सामान के गुमने का खतरा हो, ये सब खतरे शुरू हो जाते हैं। और किसी देश के लिए भी देश का जैसे ही निर्माण होता है उसके, उसको नुकसान के खतरे शुरू हो जाते हैं, चाहे वो अंदरूनी खतरे हों या बाहरी खतरे हों या वैश्विक खतरे हों वर्तमान परिप्रेक्ष्य में जिस संदर्भ में हम बात कर रहे हैं। तो क्या इसका मतलब ये है कि हर तरह के खतरे को सुरक्षा पर खतरा माना जाए? ना, हर तरीके के खतरे को सुरक्षा पर खतरा नहीं माना जा सकता।
जैसा मैंने बताया, घर से निकले नहीं, कदम रखा नहीं घर के बाहर कि हमारे स्वयं के अस्तित्व को ही या जीवन यापन के तरीकों को किसी न किसी तरीके से, किसी न किसी अर्थ में खतरा ज़रूर होता है। तो खतरा शब्द का बहुत निकट का, बहुत गहन संबंध है सुरक्षा से। यदि हमने खतरे का इतना व्यापक अर्थ लिया कि व्यक्ति की सुरक्षा और आ, हर तरह के खतरे को सुरक्षा माना जाए, ऐसा यदि मान लिया तो फिर हमारी दुनिया में हर घड़ी और हर जगह सुरक्षा के ही सवाल उठते रहेंगे। हम बाहर जाना छोड़ देंगे, क्योंकि बाहर निकलने पर हमें सुरक्षा कौन दे रहा है? रास्ते में कोई अचानक पिटाई करने लगे, कोई अचानक चोरी करने, मोबाइल चुराने लगे, तो उसकी सुरक्षा कौन दे रहा है? खतरे तो हैं। इसलिए सुरक्षा के इतना व्यापक अर्थ हमको नहीं लेना है अपने इस संदर्भ में, अन्यथा हर घड़ी हर जगह सुरक्षा ही मुख्य मुद्दा बना रहेगा और हम कुछ कर नहीं पाएँगे, निष्क्रिय हो जाएँगे। इसी कारण जो लोग सुरक्षा के विषय पर अध्ययन करते हैं, उनका कहना है कि केवल उन चीज़ों को सुरक्षा से जोड़ा जाए या केवल उन चीज़ों को सुरक्षा से जोड़े हुए विषय बनाए जाएँ जो जिनसे जीवन के केंद्रीय मूल्यों को खतरा हो। सुरक्षा को व्यापक अर्थ में जैसा बताया पहले वैसा न लिया जाए। सुरक्षा विशेषज्ञ, सुरक्षा विषय पर अध्ययन करने वाले, इन्होंने एक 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 परिभाषा जो दी है उसे एक तरीके से संकुचित किया है, बांधा है अध्ययन की दृष्टि से। और उन्होंने कहा है कि केवल उन चीज़ों को सुरक्षा से जुड़ी चीज़ों का विषय बनाया जाए, सुरक्षा से जुड़ी चीज़ों का विषय जिनके जिनसे जीवन के केंद्रीय मूल्यों को खतरा हो। ये केंद्रीय मूल्य के क्या आ गया? एक नया शब्द और आया। तो फिर सवाल बनता है कि किसके केंद्रीय मूल्य और केंद्रीय मूल्य के मायने क्या? क्या पूरे देश के केंद्रीय मूल्य होते हैं? और यदि होते हैं तो क्या हैं? या आम स्त्री पुरुषों के केंद्रीय मूल्य? क्या नागरिकों की नुमाइंदगी करने वाली जो सरकार होती है वो हमेशा केंद्रीय मूल्यों का वही अर्थ लेती है जो कोई साधारण नागरिक लेता है? दूसरे शब्दों में, क्या साधारण नागरिक के केंद्रीय मूल्य और सरकार के केंद्रीय मूल्य जो हैं उसमें समानता है, निकटता है, एक दूसरे से गहन संबंध है?
ये एक बहुत बड़ा प्रश्न है। तो अब केंद्रीय मूल्य क्या है? इसके अलावा जब हम केंद्रीय मूल्यों की बात करते हैं या केंद्रीय मूल्य पे मंडराने वाले खतरों की बात करते हैं तो फिर सवाल ये उठता है कि ये खतरे कितनी गहराई तक? ठीक है, केंद्रीय मूल्यों पर खतरा है, पर कितना गहरा खतरा जिसे सुरक्षा की ज़रूरत पड़े? दूसरे शब्दों में यदि सुरक्षा नहीं दी गई तो कितनी हानि हानि की गुंजाइश क्या? सवाल उठता है कि ये खतरे कितने गहरे होने चाहिए जिन्हें सुरक्षा की ज़रूरत है। जो मूल्य हमें प्यारे हैं, जो मूल्य हमें हमारे लिए बहुत अहम है, कमोबेश उन सभी को बड़े या छोटे खतरे हैं। बड़े या छोटे खतरे अर्थात कम गहरे या ज़्यादा गहरे खतरे। और जो भी चीज़ हमें प्यारी लगती है उसको खतरा तो रहता है, और हमेशा हम उस प्यारी वस्तु को खतरे से संभावित खतरे से बचाए रखते हैं। मोबाइल हमें बहुत प्यारा है, हम उसे पानी से बचाते हैं, चोरी से बचाने की कोशिश करते हैं, मिसप्लेस होने की गुंजाइश से बचाने की कोशिश करते हैं, किसी के द्वारा उसे उठा के ले जाने से चोरी बचाने, हैंडल करने में उसको संभाल कर उसका उपयोग कर, ये भी तो खतरे ही तो है। क्योंकि इनको खतरा है हमारे मोबाइल को, इसीलिए हम उसकी सुरक्षा अपनी दृष्टि से करते हैं। पर इनको खतरा छोटा है कि बड़ा है, ये खतरा व्यक्तिगत दृष्टि से हो सकता है बड़ा हो, पर यदि हम एक उसको दूसरे अर्थ में लें तो ऐसी चीज़ की सुरक्षा का प्रावधान करना संभव नहीं है। क्या हर खतरे को सुरक्षा की समझ में शामिल किया जाए? हर खतरे को, चाहे वो मोबाइल का ही क्यों ना हो, साइकिल से गिरने का ही क्यों ना हो, सीढ़ी से उतर के वरांडे में आने का ही उतरते समय का खतरा क्यों ना हो, क्या इन सबको हम सुरक्षा के घेरे में शामिल करेंगे? जब भी कोई राष्ट्र कुछ करता है या कुछ करने में असफल होता है, तो संभव है कि किसी अन्य देश के केंद्रीय मूल्यों को क्षति पहुँची हो, संभावना है। जब भी राहगीर अपनी राह में लूटा जाता है तो आम आदमी के रोजमर्रा के जीवन को क्षति पहुँचती है। और फिर भी अगर हम सुरक्षा का इतना व्यापक अर्थ रखें तो हाथ पांव हिलाना भी मुश्किल हो जाएगा, डिप्रेशन में चले जाएंगे, अवसाद में चले जाएंगे। हर जगह हमें खतरे ही नजर आते हैं। और कुछ लोगों की प्रवृत्ति ऐसी हो भी जाती है कि उनको हर चीज में खतरा दिखता है, घबराहट होती रहती है।
एयर कंडीशन कमरों के अंदर कई लोग इसलिए नहीं रह पाते क्योंकि उन्हें खतरा लगता है कि कमरा चारों तरफ़ से बंद है। हवाई जहाज़ में या लिफ्ट में ऊपर नीचे जा नहीं पाते या हवाई जहाज़ में नहीं बैठ पाते क्योंकि उन्हें खतरा लगता है, बंद होने का खतरा। तो ये क्लॉस्ट्रोफोबिया जिसको बोलते हैं, तो क्लॉस्ट्रोफोबिया भी एक खतरा है, उससे सुरक्षा कैसे दी जाए? हर जगह खतरे नजर आएँगे यदि हम सुरक्षा की दृष्टि से अपनी हर गतिविधि को देखें।